आप एक प्रोजेक्ट में चार महीने से काम कर रहे हैं, आपको ये पता चल रहा है कि ये प्रोजेक्ट कहीं नहीं जा रहा और आप अटक गए हैं। अब आप क्या करते हैं? आप अभी भी उसी तरीके से वही प्रोजेक्ट में काम करते रहते हैं, ये जानते हुए भी कि प्रोजेक्ट ख़त्म होने पर आपको सही परिणाम नहीं मिल सकेंगे। आपको वही करना ठीक लगता है क्योंकि आपने उसमें इतना सारा समय जो लगाया है, अब आप उसे कैसे छोड़ सकते हो? अगर आप ऐसा करते हैं दोस्तों तो आप sunk cost fallacy के शिकार हैं। अगर आपने कभी भी कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिया है तो आप समझ पाओगे कि मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। सोचिए कि आप English का पेपर लिख रहे हैं, वहाँ पे एक आर्टिकल दिया है जिसे पढ़कर आपको नीचे पूछे गए सवालों के जवाब देने हैं। आधा पैसेज पढ़ने के बाद आपको ये पता चल जाता है कि आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन उस पैसेज को छोड़ के अगले पे जाने की जगह आप वही पूरा पढ़ते हो। किसी तरह पैसेज ख़त्म करने के बाद उस पैसेज पर आधारित सवालों पे जाते हो, लेकिन आपको सवाल देखकर ये पता चल जाता है कि आपको इनके जवाब नहीं आते हैं। आप घड़ी देखते हो और अगले पैसेज को पूरा करने का समय नहीं बचा होता आपके पास। तो अब आप क्या करते हो? ये जानते हुए भी कि अगर आपका जवाब गलत होता है तो आपके मार्क्स काट लिए जाएंगे, आप तुक्का मारकर आ जाते हो, जबकि आपको वो सवाल छोड़ देना चाहिए था। लेकिन आपने इतना टाइम लगा दिया था पैसेज में कि इसे छोड़ना आपको ठीक नहीं लगा। आपका टेस्ट खत्म होने के बाद आपको एहसास होता है कि आपने गलत फैसला ले लिया है और हो सकता है इससे आपको अपने सपने का कॉलेज या जॉब ना मिल पाए, सिर्फ sunk cost fallacy के चलते। Sunk cost fallacy आपके ज़िंदगी के हर पहलू पर लागू होता है दोस्तों। हो सकता है कि आप एक ऐसे रिलेशनशिप में हैं जहाँ पे आप नहीं रहना चाहते, या फिर एक ऐसी जॉब में जो आपको पसंद नहीं है, लेकिन आप वो इसीलिए नहीं छोड़ते क्योंकि आपने पहले से ही इतना सारा समय उसमें डाल दिया है। ये जो भ्रम है ये सबसे ज़्यादा खतरनाक तब होता है जब आपने किसी चीज़ में बहुत सारा समय, पैसा, ताकत या प्यार लगाया है। ऐसा करने पर आप ना चाहते हुए भी चीज़ें छोड़ नहीं पाते हैं। आप जितना ज़्यादा निवेश करेंगे sunk cost उतना ही ज़्यादा होगा और आपको पुरानी चीज़ों को छोड़ पाना उतना ही मुश्किल होगा। हम इतनी दूर तक आए हैं, मैंने तो इतनी किताब ऑलरेडी पढ़ ली है, लेकिन मैंने अपने कीमती समय में से दो साल इस कोर्स को करने में लगा दिया है। अगर आप खुद को ऐसी चीज़ें बोलते देखते हो तो sunk cost fallacy का असर आप पर हो रहा है। लेकिन दोस्तों ये भी हो सकता है कि आप जो कर रहे हैं वो आपको करते रहना चाहिए ताकि आप उसको पूरा कर सकें। शर्त यह है कि आप इसे गलत कारण से ना करें, जैसे कि कोई नॉन रिकवरेबल निवेश को सही ठहराने के लिए। आपको सही डिसीजन लेने के लिए ये भूल जाना पड़ेगा कि आपने अभी तक कितना निवेश किया है, चाहे वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो, क्योंकि सिर्फ आपका भविष्य का दाम और मूल्यांकन ज़रूरी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन दबाएं और दोस्तों के साथ शेयर करें। Fooled by Randomness video अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देखें, और तब तक के लिए अपने दिमाग।